हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, वर्ष 2020 में जब हमारे बिहार में विधानसभा के चुनाव थे, तब हमारे प्रधानमंत्री जी एक एक करके बिहार की अलग अलग रेल परियोजनाओं का उद्घाटन कर रहे थे। उस दौरान एक ही दिन में छियालीस रेल परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया था। लिच्छवी एक्सप्रेस को नया जो इलेक्ट्रिक लोको है वो दिया गया था। इसी के साथ साथ के यहाँ पे बड़े परिवर्तन हुए थे। लेकिन दोस्तों, लगभग दो साल होने वाले हैं, उसके बाद से अभी तक कोई बड़ा इनॉग्रेशन नहीं हुआ है। लेकिन दोस्तों, अब यहाँ पे पहली बार लगभग दो साल के बाद एक बड़ा इनॉग्रेशन होने जा रहा है प्रधानमंत्री जी के हाथों। दोस्तों, क्या है ये इनॉग्रेशन, कैसे इससे बिहार को फायदा होगा, आज के इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे पूरे डिटेल के साथ। दोस्तों, इससे पहले वीडियो करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और इस उद्घाटन के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। और कोई भी शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए दोस्तों, अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हाल ही में जब फरवरी महीने में हमारे भारत सरकार और नेपाल सरकार के वित्त सचिव की बात हुई थी, तब दोस्तों यहाँ पे जो एक बड़ी बात निकल के आई थी ये ये थी कि जब नेपाल में रेलवे एक्ट पास हो जाएगा तब यहाँ पे नेपाल से लेके भारत तक ट्रेन चलाई जाएगी, यानी कि जयनगर से लेके जनकपुर धाम तक की। अब दोस्तों यहाँ पे इसी रेलवे एक्ट से जुड़ी एक बड़ी खुशखबरी आ रही है। दोस्तों, हाल ही में बाईस मार्च को नेपाल की संसद ने रेलवे एक्ट को पास कर दिया है और साथ ही साथ यहाँ पे वहाँ के राष्ट्रपति का हस्ताक्षर भी हो चुका है, जिस कारण से नेपाल में ऑफिशियली पहली बार रेलवे एक्ट लागू हुआ है। और रेलवे एक्ट हो, लागू हो जाने के बाद अब यहाँ पे जयनगर से लेकर जनकपुर तक की जो ट्रेन है उसे चालू करने की जो भी समस्याएं थी वो खत्म हो चुकी हैं। अब ऑफिशियली दोनों देशों के प्रधानमंत्री को एक निश्चित तिथि पे बुलाया जाएगा और दोनों ही देशों के प्रधानमंत्री ट्रेन का उद्घाटन करेंगे, जिसके बाद एक बार फिर से जयनगर से जनकपुर तक की जो यात्रा है वो आसान हो जाएगी। इससे व्यापार बढ़ेगा, साथ ही साथ इस क्षेत्र का विकास होगा। दोस्तों, इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। दूसरा क्लिप्स नहीं ब्लिंक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।